सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल गुरुजी वर्ल्ड में। साथियों, आज की इस वीडियो में हम पूरे संविधान को निचोड़ेंगे, यानी 100 क्वेश्चन साथियों ऐसे होंगे जो किसी भी एग्जाम को क्रैक करवा सकते हैं। तो साथियों, परीक्षा में आपकी जो भी आने वाली परीक्षा है उसमें संविधान के जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे, मैं पूरी उम्मीद करता हूं साथियों सभी क्वेश्चन इसी क्लास से आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, जितने भी संविधान के क्वेश्चन होंगे। तो साथियों यहां पर 100 ऐसे क्वेश्चन होंगे जो परीक्षा को नेस्तनाबूद करेंगे। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। आपसे पूछा जा रहा है कि भारत का राष्ट्रपति किसका एक अभिन्न अंग है। तो भारत के राष्ट्रपति साथियों किसके एक अभिन्न अंग है, यानी कि संसद के एक अभिन्न अंग है। तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। दो और कौन से अंग है साथियों, लोकसभा और राज्यसभा भी हैं। अब उसके बाद देखिए कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है। तो साथियों किसके द्वारा की जाती है, आंसर आपका जो जाएगा वो राष्ट्रपति के साथ जाएगा। तो अगर आपका आंसर भी यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि किस सदन का अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है। किस सदन का अध्यक्ष, तो साथियों जो राज्यसभा का राज्यसभा का अध्यक्ष होता है या राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, या आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है, इसलिए आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है। तो वो ऐसा कौन सा अनुच्छेद इसमें राष्ट्रपति के निर्वाचन के बारे में बताया गया है, तो वो अनुच्छेद चौवन है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में कौन-कौन है, यह अनुच्छेद चौवन में लिखा हुआ है। निर्वाचक मंडल में कौन-कौन होते हैं, वो वो लोग होते हैं, वो वो सदस्य होते हैं जो राष्ट्रपति का चयन करते हैं। उसके बाद देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। तो कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत साथियों राज्यपाल की नियुक्ति है, राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। तो अनुच्छेद 155 आपको ध्यान रखना है, यह राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में है। उसके बाद देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। तो साथियों यहां पर आपका राइट आंसर जो होगा वो अनुच्छेद 164 के साथ जाएगा। तो अगर आपका आंसर भी यहां पर 164 है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि संविधान के साथियों पूछा जा रहा है किस अनुच्छेद में आपातकाल के बारे में बताया गया है, बताइए। चलिए साथियों, तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या हो सकता है। तो पूछा यहां पर ये आपसे जा रहा है कि आपातकाल के बारे में बताया गया है कौन से अनुच्छेद में साथियों, अनुच्छेद 124, 5, अनुच्छेद तीन सौ बावन या अनुच्छेद 245। तो यहां पर आंसर आपका जो जाना चाहिए वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के साथ जाना चाहिए। तो जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि संविधान के कौन से अनुच्छेद में भारत का निर्वाचन आयोग के गठन के बारे में बताया गया है, बताइए भाई।
भारत के निर्वाचन आयोग के गठन के बारे में कौन सा अनुच्छेद बताता है? तो अनुच्छेद 324 बताता है। इसलिए आंसर आपका साथियों जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। वही बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि फटाफट इस क्लास को एक बार शेयर करके एक बार लाइक भी जरूर कर देंगे, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार की साथियों वीडियो आप सभी लोगों को निःशुल्क उपलब्ध होती रहेंगी जब तक आपकी परीक्षा नहीं निकलेगी। तो दसवें नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में उच्च न्यायालय के गठन के बारे में बताया गया है। तो संविधान के कौन से अनुच्छेद में साथियों हाई कोर्ट के गठन के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 216 में उच्च न्यायालय के गठन के बारे में बताया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद में संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन के बारे में बताया गया है। तो अनुच्छेद 315 यहाँ पर आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों। अनुच्छेद 315 में क्या बताया गया है? संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के गठन के बारे में बताया गया है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न साथियों के राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, महान्यायवादी, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो यहाँ पर आंसर आपका जो जाएगा वो हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के साथ जाएगा। यानी कि अगर राज्यपाल की बात करते हैं कि राज्यपाल को कौन शपथ दिलाते हैं, तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल को शपथ दिलाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है। यहाँ पर अगर आपसे ये पूछ लिया जाता कि केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है तो, तो राष्ट्रपति आप लोग लगाते, लेकिन यहाँ पर राज्य का जिक्र किया गया है इसलिए आप लोग लगाएंगे राज्यपाल। तो जिन लोगों का भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि संविधान के अनुच्छेद 173 के अनुसार विधानसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। तो न्यूनतम आयु साथियों कितनी होनी चाहिए? 25 होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। आपसे पूछा जा रहा है कि किसी राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? मुख्यमंत्री, राज्यपाल, राज्य सचिव या महाअधिवक्ता। तो इसलिए आंसर यहाँ पर क्या जाएगा? अगर पूछे राज्य के प्रथम विधि अधिकारी कौन होते हैं साथियों, तो महाअधिवक्ता होते हैं, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी, तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यों के महाअधिवक्ता की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। तो राज्यों की महाअधिवक्ता की नियुक्ति के बारे में कौन सा अनुच्छेद बताता है साथियों? अनुच्छेद एक सौ पैंसठ बताता है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। संविधान के किस अनुच्छेद में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का उल्लेख किया गया है, बताइए भाई। तो यहाँ पर अनुच्छेद 50 होगा, अनुच्छेद 123 होगा, अनुच्छेद तीन सौ बावन होगा या अनुच्छेद 17 होगा। तो सिंपल सा प्रश्न है और इसका सिंपल सा आंसर है अनुच्छेद 15। आपको ध्यान रखना है कि कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का जो उल्लेख किया गया है वो अनुच्छेद 50 में किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए कि संविधान के किस भाग में नागरिकता से संबंधित प्रावधान के बारे में बताया गया है, भाग एक, दो, तीन या चार। तो कौन से भाग में साथियों, भाग दो में बताया गया है किसके बारे में? नागरिकता से संबंधित प्रावधान के बारे में भाग दो में बताया गया है, ये बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न साथियों, यहाँ पर हम लोग बता दें, मैं आपको बता दूँ कि सुपरफास्ट तरीके से हम लोग चल रहे हैं। यहाँ पर साथियों मैं चाहता हूँ कि कम से कम समय में आपके ज्यादा से ज्यादा प्रश्न तैयार हो जाएँ, यानी कि कम से कम समय में वो कंटेंट आपको मिल जाए, वो प्रश्नोत्तरी आपको मिल जाए जो परीक्षा में आपसे सीधे पूछे जाती हैं। तो अगर आप लोगों ने यहाँ तक का सफर तय कर लिया है तो एक बार 50 प्रश्नों तक भी अवश्य जाएँगे और देखेंगे कि आपका स्कोर कितना रह रहा है, यानी कि संविधान के 50 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आप लोग बिल्कुल करेक्ट कर पाते हो, काउंट करते रहिएगा साथियों। लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो कौन करता है साथियों? लोकसभा अध्यक्ष करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। लोकसभा की कार्यवाही शुरू करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति, जिसको कोरम कहते हैं, तो क्या रहती है अपेक्षित गणपूर्ति? तो क्या रहती है साथियों? एक बटा दस भाग की रहती है। यह परीक्षा वाला प्रश्न है, आपसे पूछा जाएगा, इसलिए आपको आंसर याद रखना है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न, चलिए यहाँ पर साथियों आपसे पूछा जा रहा है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल का अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे। अच्छा क्वेश्चन है साथियों, बताने की कोशिश करेंगे। तो आंसर आपका जो जाना चाहिए वो विट्ठल भाई पटेल के साथ जाना चाहिए। तो अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि केंद्रीय मंत्रिमंडल के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन थे, तो विट्ठल भाई पटेल थे। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो की जाती है साथियों अनुच्छेद पैंसठ के का के अंतर्गत की जाती है। तो इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार देता है, यानी कि संसद जो है यह राज्य सूची के राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है, और ये अधिकार इसको कौन सा अनुच्छेद देता है, तो अनुच्छेद 249 देता है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों आप सभी लोगों से यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस वीडियो को आप सभी लोग एक बार शेयर कर दीजिए, एक बार शेयर कर दीजिए, और अगर आपने लाइक ना किया हो तो एक बार लाइक भी कर देंगे, आप सभी का दिल से धन्यवाद होगा। संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल किस देश की देन है बताइए। चलिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर साथियों जो होगा, संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल किस देश की देन है, तो अपने भारत की ही देन है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों कि भारतीय संविधान का ऐसा कौन सा भाग है जिसमें नागरिक, नागरिकों के लिए मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है। तो साथियों नागरिकों के लिए मौलिक अधिकारों का जो उल्लेख किया गया है वो भाग तीन में किया गया है और नागरिकता से संबंधित प्रावधान जो है वो भाग दो में है। ये दो इंपॉर्टेंट बातें आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों के निवारक नजरबंदी के अंतर्गत किसी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने दिनों तक बंदी बनाया जा सकता है? तीन माह, चार माह, छह माह या साथियों आठ माह? तो अच्छा क्वेश्चन है साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे, निवारक नजरबंदी के अंतर्गत किसी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए कितने महीनों तक साथियों बंदी बनाया जा सकता है? तो तीन महीनों तक बंदी बनाया जा सकता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना जो है यह किस देश से ली गई है? तो जापान से, आयरलैंड से, अमेरिका से या साथियों रूस से। तो कहाँ से ली गई है? आपका आंसर जो जाना चाहिए वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाना चाहिए और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए साथियों कि भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे दे सकते हैं? प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को, लोकसभा के अध्यक्ष को साथियों किसको दे सकते हैं? तो उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देख लीजिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न है, पूछा आपसे क्या जा रहा है कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करते हैं? तो देखिए मैं आपको बता चुका हूं, जितने भी केंद्र लेवल के, सेंट्रल लेवल के जितने भी अधिकारी होंगे उन सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे और जितने भी स्टेट लेवल के साथियों अधिकारी होंगे उन सभी की नियुक्ति राज्यपाल यानी कि गवर्नर करेंगे। तो ये केंद्र लेवल के ही लगभग लगभग अधिकारी हैं, तो इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो राष्ट्रपति के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा जा रहा है कि राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तो कितनी अवधि के लिए साथियों लागू रहता है? तो छह माह की अवधि के लिए लागू रहता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए राज्यपाल के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो तीन वर्ष का, चार वर्ष का, पांच वर्ष का या छह वर्ष का? तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? छह वर्ष के साथ जाएगा। तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो होता है साथियों वो छह सालों का होता है। उसके बाद देखिए साथियों के भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति कौन सी है? तो कौन सी है साथियों? लोक लेखा समिति है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद 124, 5, तीन सौ बावन या अनुच्छेद 245। तो नागरिकता के बारे में जो बताया गया है वो अनुच्छेद 5 में बताया गया है। और नागरिकता के संबंधित साथियों कौन सा भाग है? तो भाग 2 भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अनुच्छेद 5 से लेकर साथियों कहां तक नागरिकता से संबंधित प्रावधान है? तो अनुच्छेद 5 से लेकर 11 तक। उसके बाद देखिए कि संसद के लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करते हैं, बताइए भाई।
चलिए, तो संसद के जो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष होते हैं, इनकी नियुक्ति कौन करते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है साथियों, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो किस ऑप्शन के साथ जाना चाहिए? ऑप्शन नंबर डी के साथ जाना चाहिए भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न क्या कहता है साथियों। आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान सभा के समक्ष संविधान की प्रस्तावना किसने प्रस्तुत की, बताइए। चलिए, तो किसने प्रस्तुत की? भीमराव अंबेडकर ने, या आपका महात्मा गांधी जी के द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, या बी एन राव के द्वारा? तो आंसर आपका जो जाएगा वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ जाएगा, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए, भारत के संदर्भ में पंथ निरपेक्ष शब्द का सही तात्पर्य क्या है? तो सही तात्पर्य साथियों क्या है? भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, इसी का मतलब होता है पंथ निरपेक्ष साथियों, ठीक है। चलिए, तो आंसर आपका मतलब पंथ निरपेक्ष का मतलब क्या होता है? भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। धर्म निरपेक्ष नहीं है बल्कि पंथ निरपेक्ष है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो संविधान की आत्मा की अगर बात करें साथियों, किसे कहा जाता है? एक बार कमेंट सेक्शन में बताने की कोशिश करेंगे। चलिए, तो जो उद्देशिका है ना, उद्देशिका, इसे क्या कहा जाता है साथियों? संविधान की आत्मा कहा जाता है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान में किस तरह की नागरिकता का प्रावधान है, बताइए भाई। चलिए, क्या पूछा जा रहा है साथियों, आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान में किस प्रकार की, किस तरह की नागरिकता का प्रावधान है? तो एकल नागरिकता है भाई साहब। यहाँ पर कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता है। इसलिए जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं तो बिल्कुल करेक्ट हैं। उसके बाद देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में समानता के अधिकार का प्रावधान किया गया है? यानी कि सभी के लिए कानून भी समान होगा, सब कुछ समान होगा, यानी कि रोजगार के जो अवसर हैं सब कुछ समान होगा। तो ये साथियों समानता का अधिकार का जिक्र कौन से अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 14 में किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? अनुच्छेद 12, 15, 17 या अनुच्छेद 25। तो अनुच्छेद 17 की अगर बात करते हैं तो ये क्या करता है, किससे संबंधित है? अस्पृश्यता के उन्मूलन से संबंधित है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पर डी है या सी है कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, ए बी सी से हमें मतलब है ही नहीं, हमें तो प्रश्न के उत्तर से मतलब है कि अस्पृश्यता का उन्मूलन का जिक्र अनुच्छेद 17 में किया गया है। अब यह अनुच्छेद 17 ए में लिखा हो, बी में लिखा हो, सी में लिखा हो, किसी में लिखा हो। इकतालीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा रिट व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बुलवर्क कहलाया जाता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण साथियों व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बुलकर्क बुलवर्क कहलाया जाता है, यह आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी के साथ।
उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न साथियों कि भारतीय संविधान में निहित जो मौलिक अधिकार हैं, तो मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो किस देश के संविधान से ली गई है मौलिक अधिकारों के साथियों संगणना? तो कहाँ से ली गई है? अमेरिका के संविधान से ली गई है। उसके बाद देखिए हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग संविधान में कहाँ किया गया है बताइए। प्रस्तावना में, नागरिकता में, मौलिक अधिकार में कहाँ पर किया गया है? तो प्रस्तावना में किया गया है। यानी कि हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग संविधान में प्रस्तावना में किया गया है। ये बात आप सभी लोगों को याद रखनी है। चलिए उसके बाद देखिए दोहरी नागरिकता का प्रावधान साथियों किस देश में है बताइए। दोहरी नाग, देखिए भारत में तो एकल नागरिकता का प्रावधान है, एकल नागरिकता का, लेकिन दोहरी नागरिकता का प्रावधान साथियों कहाँ पर है? तो अमेरिका में है। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी यहाँ पर हैं ऑप्शन नंबर ए के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। उसके बाद देखेंगे कि एक वर्ष में संसद की कम से कम कितनी बैठकें आवश्यक हैं। तो एक वर्ष में साथियों संसद की कितनी बैठकें आवश्यक हैं? तो कम से कम दो बैठकें होना अनिवार्य है, ये आपको ध्यान रखना। दो कौन से ऑप्शन में लिखा है? ऑप्शन नंबर बी में लिखा है। उसके बाद देखिए किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई? तो कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना साथियों जो की गई वो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के माध्यम से की गई, ये आप सभी लोगों को याद रखना है। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान, सॉरी भारतीय शासन व्यवस्था में प्रतिनिधि एवं लोकप्रिय घटक को समाविष्ट करने का प्रथम प्रयास किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? तो किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? भारत परिषद अधिनियम 1861 के तहत किया गया था, ये आप सभी लोगों को याद रखना है। किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर चर्चा करने की शक्ति प्राप्त हुई है? तो साथियों वो कौन सा अधिनियम है? तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे वो अधिनियम है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए किस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदनीय विधायिका बनाई गई है? अधिनियम 1919 के अधिनियम, 1935 के अधिनियम, 1909 के अधिनियम। साथियों कौन सा अधिनियम है यह आपसे पूछा जा रहा है? तो 1919 का भारत सरकार का अधिनियम जो है, इस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदनीय विधायिका बनाई गई, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि अखिल भारतीय संघ स्थापित करने का प्रावधान किसके द्वारा शामिल किया गया था? तो साथियों किसके द्वारा शामिल किया गया था आपसे पूछा जा रहा है। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत यह शामिल किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है वो किस अधिनियम के द्वारा दी गई है बताइए। किस अधिनियम के द्वारा की दी गई है? तो यह भी 1935 अधिनियम के द्वारा दी गई है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश से ली गई है? भारत की संघात्मक व्यवस्था साथियों अगर बात करें तो किस देश से ली गई है? जल्दी से करेंगे आप सभी लोग इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर डी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे क्या पूछा जा रहा है? राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दी गई है बताइए।
चलिए, तो राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दी गई है? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत दी गई है। ये प्रश्न रिपीट हो चुका है, कोई बात नहीं, अगला देखिए। भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश से ली गई है? ये भी क्वेश्चन साथियों रिपीट हो चुका है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, कनाडा इसका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए 1935 के अधिनियम के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसको दी गई हैं बताइए। चलिए, अवशिष्ट शक्तियां साथियों किसको दी गई हैं आपसे पूछा जा रहा है, तो गवर्नर जनरल इसका राइट आंसर हो जाएगा। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए भारतीय संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन आयोजित किए गए थे? तो कितने अधिवेशन साथियों आयोजित किए गए थे? तो 11 अधिवेशन आयोजित किए गए थे, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए संविधान के कानूनी सलाहकार साथियों कौन होते हैं? तो भीमराव अंबेडकर थे, महात्मा गांधी जी थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे या भीमराव या बी एन राव थे, बताइए। तो जब भी आपसे पूछा जाए कि संविधान सभा के कानूनी सलाहकार कौन थे, तो बी एन राव कानूनी सलाहकार थे संविधान सभा के, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में साथियों कब अपनाया गया, आपसे पूछा जा रहा है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो 24 जनवरी 1950 के साथ जाएगा। तो जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में साथियों जो अपनाया गया वो 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया। उसके बाद देखिए साथियों के संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद साथियों कौन थे, बताने की कोशिश कीजिए। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है पंडित जवाहरलाल नेहरू ये संघ संविधान समिति के अध्यक्ष थे, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख जो है वो किस नाम से किया गया है? सिर्फ भारत के नाम से, हिंदुस्तान और भारत के नाम से, या भारत और इंडिया के नाम से, बताइए भाई। चलिए, तो किस नाम से किया गया है साथियों? भारत और इंडिया नाम से किया गया है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। संविधान के पहले अनुच्छेद के अनुसार साथियों भारत क्या है? भारत एक राज्यों का संघ है या राज्यों या राज्यों का संघ है या राज्यों का समूह है या राज्यों का हिस्सा है। तो अगर बात करें संविधान का जो पहला अनुच्छेद है इसके अनुसार भारत क्या है? तो भारत एक राज्यों का संघ है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। साथियों पूरे संविधान के जो सबसे महत्वपूर्ण 50 और 100 क्वेश्चन बनते हैं उन सभी 100 क्वेश्चन आपको इस वीडियो के माध्यम से दिए जा रहे हैं। तो इस 100 क्वेश्चन को आप लोग तैयार करेंगे और अपने सामान्य ज्ञान के संविधान वाले विषय को साथियों मजबूत करेंगे। चलिए, तो अगर बात करें इस प्रश्न का सही उत्तर आपका क्या होगा, तो राज्य पुनर्गठन आयोग ने 1 नवंबर 1956 को कितने राज्यों और संघ राज्यों का गठन किया था? तो कितने राज्य थे साथियों? तो 14 राज्य थे। कितने केंद्र शासित प्रदेश थे? तो 6 केंद्र शासित प्रदेश थे। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों के संविधान के अनुच्छेद 3 के अनुसार नए राज्य के गठन की शक्ति किसमें निहित है बताइए। राष्ट्रपति में, प्रधानमंत्री में, संसद में, यानी कि नए राज्यों का गठन कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, प्रधानमंत्री बिल्कुल नहीं, संसद कर सकती है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा प्रदान किया गया था? उनहत्तरवां संविधान संशोधन, पैंसठवां संविधान संशोधन, सत्तरवां संविधान संशोधन या पचहत्तरवां संविधान संशोधन। तो अगर आपका आंसर यहाँ पर उनहत्तरवें संविधान संशोधन के साथ जा रहा है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा प्रदान किया गया था। उसके बाद देखिए कि 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भाषाई आधार पर सबसे पहले किस राज्य का गठन हुआ था? तो साथियों 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भाषाई आधार पर सबसे पहले जिस राज्य का गठन हुआ था वो ऑप्शन नंबर डी में है, यानी कि आंध्र प्रदेश का सबसे पहले गठन किया गया था भाषा के आधार पर। तो जिनका भी आंसर डी है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखेंगे कि संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है, बताइए। भाग एक, दो, तीन या चार या पांच, बताइए। चलिए, तो मैं आपको बता चुका हूं साथियों, इसी क्लास में मैंने आपको बताया था कि अगर बात करें भाग दो की तो भाग दो तो साथियों नागरिकता से संबंधित है, इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 कितनी प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान करता है? चार प्रकार की, सात प्रकार की, छह प्रकार की या साथियों नौ प्रकार की। तो अगर बात करते हैं अनुच्छेद 19 की तो ये तो साथियों छह प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रदान करता है, या आप सभी लोगों को याद रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि किसी अपराध के लिए अभियुक्त व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा? अनुच्छेद 17, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20 या अनुच्छेद 21 का 3, बताइए। तो यहाँ पर आंसर की अगर बात करते हैं साथियों तो अनुच्छेद 21 का 3 आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसलिए जो लोग भी यहाँ पर सोच रहे हैं कि ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न है कि संविधान के अनुसार जीवन का अधिकार किस तरह का अधिकार है, बताइए भाई। चलिए, क्या आपका राइट आंसर यहाँ पर हो सकता है आपके इस क्वेश्चन का साथियों? फटाफट देखिए साथियों, अगर आपने इस वीडियो को शेयर ना किया हो तो इस वीडियो को आप सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे, एक बार लाइक कर देंगे और बता भी देंगे कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा। तो जीवन का अधिकार ये किस तरह का अधिकार है? जीवन का अधिकार किस तरह का अधिकार है? तो ये तो एक मौलिक अधिकार है साथियों, जीवन का अधिकार, ठीक है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जिसके अनुसार किसी धर्म विशेष के संवर्धन के लिए करों के भुगतान की अनिवार्यता से मुक्ति की गारंटी दी गई है, बताइए।
चलिए तो यहाँ पर साथियों राइट आंसर की अगर बात करें तो अनुच्छेद 27 आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखेंगे कि संविधान के किस अनुच्छेद में साथियों क्या पूछा जा रहा है। संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का प्रावधान के बारे में बताया गया है? तो वह कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 29 वो अनुच्छेद है साथियों, जिस अनुच्छेद में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण के प्रावधान के बारे में बताया गया है। तो जिनका आंसर सी है, बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए, अगले नंबर का प्रश्न साथियों आपकी स्क्रीन पर है कि मौलिक अधिकार कौन निलंबित कर सकता है, बताइए। संसद कर सकती है, राष्ट्रपति कर सकती है, प्रधानमंत्री कर सकती है या राज्यपाल कर सकती है, बताइए भाई। चलिए, तो यहाँ पर अगर आंसर की साथियों बात करते हैं तो राष्ट्रपति आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। यानी कि मौलिक अधिकार साथियों कौन निलंबित कर सकता है, तो राष्ट्रपति निलंबित कर सकता है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न के संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति किसके पास है? राष्ट्रपति के पास, संसद के पास, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों के पास या प्रधानमंत्री के पास, बताइए भाई। यहाँ पर अगर आंसर की बात करते हैं तो आंसर आपका जो जाएगा वो सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय के पास जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति किसके पास है? सुप्रीम कोर्ट के पास है और हाई कोर्ट के पास है। चलिए उसके बाद देखिए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो कौन सा साथियों अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद नहीं बल्कि यहाँ पर भाग होना चाहिए, बताइए भाई। चलिए भाई, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में साथियों कौन से भाग में बताया गया है? तो भाग चार में बताया गया है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए मौलिक कर्तव्यों का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है, बताइए भाई। चलिए राइट आंसर यहाँ पर साथियों आपका क्या हो सकता है? अनुच्छेद उनचास होगा, अनुच्छेद उनतीस होगा, अनुच्छेद इक्यावन का का होगा या अनुच्छेद सत्तावन होगा, बताइए भाई। तो अगर बात करते हैं इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, मौलिक कर्तव्यों का वर्णन जो किया गया है वो अनुच्छेद इक्यावन के का में किया गया है, इसलिए जिन लोगों का भी आंसर यहाँ पर है साथियों ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। भारत के किस राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है, बताइए भाई। भारत में ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पर समान नागरिक संहिता लागू है? तो पंजाब में, हरियाणा में, केरल में या गोवा में? तो कहाँ पर साथियों? गोवा में। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ? तो ऑप्शन नंबर डी के साथ। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राज्य को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश दिया गया है। चलिए, तो ऐसा कौन सा साथियों अनुच्छेद है जहाँ पर राज्य को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश दिया गया है? तो अनुच्छेद 40 अगर आपका उत्तर जा रहा है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया।
वेरी गुड क्लास उसके बाद देखिए कि भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है बताइए। यानी कि भारत सरकार का अगर संवैधानिक अध्यक्ष आपसे पूछा जाए तो राष्ट्रपति के बारे में आपको बताना है। यानी कि राष्ट्रपति ही भारत सरकार के संवैधानिक अध्यक्ष होते हैं, इसलिए जिनका भी आंसर बी है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए उपराष्ट्रपति पदेन अध्यक्ष होता है लोकसभा का, राज्यसभा का, नीति आयोग का किसका होता है? तो सही जवाब आपका जो होगा वो राज्यसभा हो जाएगा। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं साथियों? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। चलिए उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति पर महाअभियोग कौन चला सकता है, बताइए भाई। चलिए भारत के राष्ट्रपति पर महाअभियोग प्रधानमंत्री चला सकते हैं, संसद चला सकते हैं, उपराष्ट्रपति चला सकते हैं। तो कौन चला सकते हैं साथियों? संसद चला सकती है, ये आपको ध्यान रखना है। संसद की अगर बात करें तो तीन से मिलकर बना है, यानी कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। उसके बाद देखिए किसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया है, बताइए भाई। चलिए क्या आपका राइट आंसर यहाँ पर हो सकता है, बताने की कोशिश करेंगे। इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर साथियों जो होगा वो संजीव रेड्डी के साथ जाएगा। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है, बताइए भाई। तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या जो हो सकती है वो 550 हो सकती है। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान की 12 अनुसूची का संबंध किससे है? तो संविधान की साथियों बारह अनु बारहवीं अनुसूची का संबंध किससे है, या आपसे अगर पूछा जाए तो नगर पालिकाओं से है। या आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है साथियों। चलिए संविधान के किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है साथियों जिस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो अनुच्छेद 75 आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है। अनुच्छेद 75 में ही साथियों प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद की नियुक्ति के बारे में बताया गया है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जिसमें उच्चतम न्यायालय की स्थापना और उसके गठन के बारे में बताया गया है। तो अगर बात करें सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और उसके गठन के बारे में कौन सा अनुच्छेद बताता है, तो अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 5, अनुच्छेद तीन सौ बावन या अनुच्छेद 245। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर अनुच्छेद 124 के साथ जा रहा है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अगर बात करें साथियों संविधान सब्जेक्ट की, तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो अनुच्छेद से संबंधित पूछे जाते हैं। ठीक है, घुमा फिरा के साथियों कोई अनुच्छेद डायरेक्ट पूछ लिया जाता है तो कोई अनुच्छेद आपको देकर पूछ लिया जाता है कि इस अनुच्छेद में बताइए किसका जिक्र किया गया है। तो पूरे संविधान साथियों अनुच्छेद पर ही आधारित है, तो इसलिए मैक्सिमम क्वेश्चन इस क्लास में मैं अनुच्छेद के संबंधित लाया हूं। चलिए इस क्वेश्चन की अगर बात करें, क्या लिखा हुआ है कि किस अनुच्छेद में विधायी शक्तियों के विवरण के बारे में बताया गया है, बताइए। चलिए क्या इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो सकता है? आपसे साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो अगर आपका आंसर यहाँ पर अनुच्छेद 245 के साथ जा रहा है, यानी कि कौन से अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद दो सौ दो सौ पैंतालीस में विधायी शक्तियों के विवरण के बारे में बताया गया है। ये आप सभी लोगों को याद रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न है कि भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? बारह, पंद्रह, इक्कीस या साथियों छब्बीस, बताइए। तो भारतीय संविधान में कुल, कुल कितनी अनुसूचियां हैं? अगर आपका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि बारह अनुसूचियां हैं भारत के संविधान में। ये आपको ध्यान रखने, परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। अब उसके बाद देखिए कि संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जिसके द्वारा राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकते हैं। अनुच्छेद 123, अनुच्छेद 200, अनुच्छेद 224 या अनुच्छेद तीन सौ बावन। तो अनुच्छेद 200 आप सभी लोग साथियों यहाँ पर ध्यान रखेंगे, इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद देखिए संविधान के किस अनुच्छेद में समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता के बारे में बताया गया है। तो संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है साथियों जिस अनुच्छेद में समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक के बारे में, विधिक के बारे में, विधिक सहायता के बारे में बताया गया है? तो अनुच्छेद उनतालीस का का, अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 44 या अनुच्छेद 48। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका जो होगा वो अनुच्छेद उनतालीस का का हो जाएगा। और इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि संविधान के कौन से अनुच्छेद में समान नागरिक संहिता के बारे में बताया गया है। तो कौन से अनुच्छेद में साथियों समान नागरिक संहिता के बारे में बताया गया है? अनुच्छेद इक्यावन में, अनुच्छेद 40 में, अनुच्छेद 44 में या साथियों अनुच्छेद 48 में बताइए। चलिए तो आंसर की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 44 आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों अगर बात करें, आप किसी न किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी न किसी एग्जाम की, ठीक है, और उसमें अगर बात करें संविधान का एक अहम रोल होता है। अगर मान लीजिए पूरे सामान्य ज्ञान के, यानी कि इतिहास के, भूगोल के, संविधान के, अर्थव्यवस्था के, विज्ञान के, स्टैटिक जीके के, उसके अलावा करंट अफेयर के टोटल 25 प्रश्न अगर मान लीजिए पूछे जा रहे हैं, तो ये समझ लीजिए 6 से 7 प्रश्न आपके संविधान के भी पूछे जाते हैं। तो एक संविधान का साथियों अच्छा खासा एक अहम रोल हो गया। और अगर बात करें साथियों के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो अनुच्छेदों से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, यानी कि 2 से 3 प्रश्न तो ये समझ लीजिए कि अनुच्छेद पर ही आधारित आपसे पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर साथियों मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ, डेली तो आपके लिए एक मॉक टेस्ट चल रहा है, 50 प्रश्नों का डेली एक मॉक टेस्ट चल रहा है।
जिस मॉक टेस्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन आपके लिए लाए जा रहे हैं, जो भी ट्रेंडिंग क्वेश्चन है साथियों, जो भी हाल फ़िलहाल के एग्जामिनेशंस में पूछे जा रहे हैं, उस प्रकार के क्वेश्चन आपके सामने लाए जाते हैं। पचास क्वेश्चन, एक तो ये ठान लीजिए कि अगर आपको परीक्षा कम समय में पास करना है, कम मेहनत करके यानी कि स्मार्ट वर्क करके परीक्षा को पास करना है, ना कि हार्ड वर्क करके, तो सामान्य ज्ञान वाली टेस्ट को, क्लास को आप सभी लोग जरूर लेंगे और उसमें अपनी तैयारी परखेंगे। और बल्कि मान लीजिए आपने उसमें से 50 में से 20 प्रश्न कर पाए आप, तो आप क्या करेंगे, आप उन 30 प्रश्नों को तैयार कर लेंगे जो प्रश्न आपके तैयार नहीं हुए थे, यानी कि जो प्रश्न आपके गलत हो गए। तो 20 प्लस 30 अगर आप लोग डेली डेली 50 क्वेश्चन करेंगे साथियों, तो आपकी तैयारी महीना भर में कहाँ से कहाँ चली जाएगी और ये समझ लीजिए परीक्षा आपकी बहुत आसानी से फतेह हो जाएगी। तो वो उस मॉक टेस्ट से कोई भी समझौता ना करे, ये मॉक टेस्ट साथियों आपको डेली लेना है, ठीक है। और साथियों समय समय पर मैं आपको जैसे कि इतिहास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देता रहता हूँ, संविधान के, भूगोल के, करंट अफेयर के आपको देता रहता हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इन सभी क्लासेस को भी आपको अटेंड करना है। अगर आप वाकई में साथियों सीरियस हैं, अगर आपको वाकई में एग्जाम को निकालना है किसी ना किसी, तो आपको जम के तैयारी करना पड़ेगी। जितनी भी आपको क्लासेस अवेलेबल कराई जा रही हैं सब आपको अटेंड करना पड़ेगी, ठीक है साथियों। चलिए तो पचानवे नंबर के प्रश्न का साथियों आंसर मैंने आपको बता दिया था। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में अखिल भारतीय सेवाओं के गठन का प्रावधान किया गया है। तो अनुच्छेद 312 में, अनुच्छेद तीन सौ बावन में, अनुच्छेद 123 में या साथियों अनुच्छेद 356 में। तो इस प्रश्न के सही जवाब की जब हम बात करते हैं तो अनुच्छेद 312 इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है, यानी कि अखिल भारतीय सेवाओं के गठन का प्रावधान जो किया गया है वो अनुच्छेद 312 में किया गया है। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि अनुच्छेद 108 के अनुसार लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा के स्पीकर या राज्यसभा के अध्यक्ष? साथियों बताइए कौन बुला सकता है? तो राष्ट्रपति साथियों बुला सकते हैं, यह बात आपको ध्यान रखनी है। यानी कि पहली बात आपको ध्यान रखना है अनुच्छेद 108 में किस बात का जिक्र किया गया है, तो लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक कौन बुलाते हैं? तो राष्ट्रपति बुलाए बुलाते हैं। कई बार आपसे यह भी पूछा जाता है कि राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक जो बुलाई जाती है इसका जिक्र कौन से अनुच्छेद में किया गया है, इसका वर्णन कौन से अनुच्छेद में किया गया है, तो अनुच्छेद 108 आपको बताना है उस स्थिति में। चलिए अब उसके बाद देखिए राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, अब आपसे ये पूछा जा रहा है। तो राष्ट्रपति होते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं या साथियों महान्यायवादी होते हैं, बताइए भाई। चलिए तो इस प्रश्न के अगर सही जवाब की अगर हम लोग बात करते हैं तो राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है साथियों, जो भी वर्तमान समय के प्रधानमंत्री होंगे, मान लीजिए अभी कोई और प्रधानमंत्री हैं, आने वाले समय में कोई और प्रधानमंत्री बन जाएँगे, ठीक है। तो अभी कोई और राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष हैं, तो जब जो नए प्रधानमंत्री बनेंगे तो वो राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष बन जाएँगे। ये बात आपको ध्यान रखना है। और कई बार, सैकड़ों बार साथियों प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि भारत के कौन से प्रधानमंत्री बनने के समय लोकसभा के सदस्य नहीं थे, यानी कि वो ऐसे चार ऑप्शन में से कौन ऐसे ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो प्रधानमंत्री बनते समय लोकसभा के सदस्य नहीं थे, आपसे पूछा जा रहा है साथियों। मनमोहन सिंह, नरेंद्र मोदी सिंह, राजेंद्र प्रसाद या चंद्रशेखर। तो आंसर आपका जो जाएगा साथियों वो चंद्रशेखर के साथ जाएगा। किस ऑप्शन के साथ साथियों? चंद्रशेखर के साथ। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर डी है बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि चंद्रशेखर जी की अगर बात करें तो ये प्रधानमंत्री जब बने तो ये लोकसभा के सदस्य नहीं थे। एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि ऐसे कौन से प्रधानमंत्री हैं जो स्वतंत्रता के बाद पैदा हुए, तो नरेंद्र मोदी जी एक ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो स्वतंत्रता के बाद पैदा हुए। उसके बाद देखेंगे साथियों आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भारत में अवशिष्ट विधायी शक्तियां किसमें निहित हैं, बताइए। राष्ट्रपति में, महान्यायवादी में, केंद्र सरकार में या साथियों राज्य सरकार में, बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर बताने की कोशिश कीजिए। तो आपको ध्यान क्या रखना है साथियों, ध्यान आपको यह रखना है कि भारत में जो अवशिष्ट विधायी शक्तियां हैं ये किसमें निहित हैं, तो ये केंद्र सरकार में निहित हैं, ये आप सभी लोगों को ध्यान रखना है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये सामान्य ज्ञान के जो सबसे इंपॉर्टेंट आपका विषय है संविधान पॉलिटी का, उससे संबंधित साथियों यहाँ पर हम लोगों ने 100 क्वेश्चंस देखे। और साथियों इन 100 क्वेश्चंस की अगर हम लोग बात करें तो कई सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जो कई बार, दसियों बार साथियों अलग-अलग परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। और कई सारे ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको करवाए जो संभावित क्वेश्चंस हैं, संभावित प्रश्न यानी कि एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो आने वाली किसी न किसी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। अब हो सकता हो आप वाली परीक्षा में पूछ ली जाए या किसी की परीक्षा में पूछ लिया जाए। ठीक है साथियों, चलिए तो एक क्लास कुल मिला के जो रही, किसी भी एग्जाम की तैयारी अगर आप लोग कर रहे हो तो ये क्लास साथियों आपके लिए क्लास नहीं बल्कि वरदान साबित होगी। तो उम्मीद करता हूं साथियों क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके क्लास को शेयर करेंगे, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल का बेल आइकन पर क्लिक करेंगे साथियों, जो घंटी जैसा है ना उस पर ज़रूर क्लिक करेंगे। उससे क्या फ़ायदा होगा, जैसे ही कोई क्लास साथियों लाइव होगी गुरुजी वर्ल्ड चैनल पर तो तुरंत आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। कुछ नहीं आपको करना है, खुद से नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप लोग क्लास में एंट्री ले लेंगे। ठीक है साथियों, तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें गुरुजी वर्ल्ड और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।